प्रकाशित वाक्य अध्याय 12 वचन 11 को हम आपके लिए पढ़ेंगे। आप अपनी डायरी में नोट करें, ध्यान से देखें कि परमेश्वर आपके लिए क्या चाहते हैं। वचन प्रकाशित वाक्य 12 अध्याय वचन 11 को आप हमारे साथ पढ़ें। हालेलुया। लिखा है, और वे मेमने के लहू के कारण, किसके लहू के कारण? मेमना। वे मेमने के लहू के कारण। वे का मतलब आप और हम स्वर्गीय स्थानों में, विश्राम के स्थानों में गए हुए लोग, उनके लिए भी वे शब्द इस्तेमाल किया गया। आप और हमारे लिए वे शब्द लिखा गया। लिखा है वे मेमने के लहू के कारण। किसके लहू के कारण? मेमने के लहू के कारण और अपनी गवाही के वचन के कारण। चलिए बोलिए, पहला बोलना है, पहला मेमने के लहू के कारण। किसका लहू? मेमने का लहू। चलो, मेमना कौन है? यीशु मसीह है। ये एक मेमना है जो आपके सामने है। समझ में आ गया? ये मेमना है और ये मेमना बनकर आने वाला शख्स का नाम है यीशु मसीह। मेमना एकदम साधारण है, उसके कोमल आंखें हैं, कोमल व्यवहार है, पर अंदर से वो शक्ति से भरा हुआ है। वो इस तरीके से आता है, वो कुछ भी कहता नहीं है, कुछ भी विरोध नहीं करता है, गाली नहीं देता, उसे अपशब्द नहीं कहता। या वो एक मेमना है, साधारण अपने आप को रखता है, वो एक मेमना है। शुरू से वे मेमने के लहू के कारण, बोलिए मेमने के लहू के कारण। नंबर एक, आप हार रहे हो तो जीतने के लिए ये बात को याद रखना, सुनना, जीतना है तो बोलो मेमने के लहू के कारण और अपनी गवाही के वचन के कारण। अपनी, अपनी गवाही के वचन के कारण उस पर जयवंत हुए। किस पर जयवंत हुए? बीमारी पर, शैतान के काम पर, हर एक बुरे कामों पर जयवंत हुए। और उन्होंने अपने प्राणों को प्रिय न जाना। उन्होंने जो विश्वास में थे, यीशु के साथ थे, और प्रभु भी अपने प्राण को प्रिय न जाना, यहां तक कि मृत्यु भी सह ली। मृत्यु भी सह ली। वो जीवित हैं। आमीन।
चलो, जयवंत हुए, हम इस वचन को देख रहे हैं। जयवंत हुए, कैसे जयवंत हुए? जयवंत का मतलब समझ रहे हैं? जय पाना, जय पाना, बुराइयों के ऊपर जय पाना, पाप के ऊपर जय पाना, अपने क्रोध के ऊपर जय पाना, अपने अंदर गुनाह और पाप को दूर करके एक पवित्रताई को लेकर जीने वाला व्यक्ति जय पाना। हाँ, व्यभिचार के ऊपर जय पाना, बुरे सोच के ऊपर जय पाना, हर एक गंदे काम के ऊपर जय पाना। और यहां लिखा है जय पाने के लिए दो चीजों की जरूरत है, दो चीजों की, एक ऊपर की, दूसरा आपकी। हेलो, यीशु क्या है, लिखा क्या है, ध्यान से सुने। पड़ोसी को बोलो मेमने का लहू, मेमने का लहू, और अपनी गवाही के कारण। बातों को समझ रहे हो क्या? आज बीमारी आपको हरा देती हो, आप हारते हुए रोने लगते हो, ओ जी क्या बताऊं, बहुत समस्या आ गया, मैं इस पर जय नहीं पा रहा हूं, मेरे घर में सब कुछ गड़बड़ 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 हो रहा है, क्या करूं क्या करूं क्या करूं। मेमने के लहू के कारण। किसका लहू? आपको यह विश्वास है कि आपके लिए किसने लहू बहाया? अगर यह आपको विश्वास है कि आपके लिए किसी ने सलीब पर अपना लहू बहाया है और उस लहू की आप गवाही दे रहे हो, आप जयवंत होने वाले हो हर स्थितियों में यीशु के नाम में। आमीन। इस बात को नोट करके रखना, क्या लिखा है? बोले मेमने के लहू के कारण। किसका लहू? किसी इंसान का लहू? नहीं, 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 किसी पाप में जन्मा हुआ उसका लहू? पवित्र आत्मा में जन्मा हुआ एक व्यक्ति का लहू जो मेमना बनकर आया केवल केवल बलिदान होने के लिए। क्या होने के लिए? ध्यान से सुनना, क्या होने के लिए? क्या वो दूसरों को श्राप देने के लिए आया? क्या दूसरों को अंधा बनाने के लिए आया? क्या दूसरों को मारने के लिए आया? नहीं, परंतु उस पाप का प्रायश्चित करने के लिए मेमना बनकर आया। तो उस मेमने के अंदर से जो खून निकलता है, अर्थात उस यीशु मसीह के जो सलीब से खून निकल रहा है, और उस गवाही के कारण कि प्रभु ने हमारे लिए क्या किया है, उस गवाही के कारण जो हम गवाही देते हैं, उस गवाही के कारण और यीशु मसीह के लहू के कारण हम समस्याओं के ऊपर जयवंत होते हैं। बातों को समझ रहे हैं? सुनो, अभी आपने गवाहियों को सुना, किस तरीके से बड़ी ही गर्व के साथ गवाहियों को लोग दे रहे थे। हाँ, अब जानते हैं जब आप गवाहियों को दे रहे होते हैं, अभी यहाँ पर लिखा है कि यीशु मसीह का खून हमारे लिए बहा है मेमने के खून के कारण और अपनी गवाही के कारण। आज आपके जिंदगी में गवाही आया है, चार दिन के बाद आप उस गवाही को ठेल देते हो एक किनारे, और आप उस गवाही के विषय में सोचते भी नहीं हो। शायद आप कहोगे अरे जी चलो ये तो ऐसा हो जाता है। नहीं, आपके लिए काम कौन किया? कभी आपने सोचा आपके लिए काम कौन किया? आपके लिए कोई इंसान ने काम नहीं किया, आपके लिए सर्वशक्तिमान ने काम किया। किसने काम किया? किसने काम किया? तो सर्वशक्तिमान क्या है? कौन है वो? दुनिया के बनाने वाले परमेश्वर आपके लिए काम किया। हो, कितनी बड़ी बात है। हाँ, कितनी बड़ी बात है, छोटी बात है? आपका बीमारी को दूर किया, आपके स्वभाव में अच्छी चीजों को शामिल किया, छोटी बात है? लोग अभी गवाही दे रहे थे, एक बहन गवाही दे रही थी कि वो किस तरीके से उसकी दशाएँ थी, वो किस तरीके से अपने जीवन को जी रही थी। हाँ, और संसार की आत्माएँ उसे लग चुकी थी और वो, वो बहुत सारी चीजें उसको पकड़ ली थी और उसको सच्चाई के जीवन में, पवित्रताई के जीवन में, शुद्ध आचरण के जीवन में जाना उसके लिए मुश्किल था, असंभव था कि नहीं? असंभव बोल के बताऊँ, असंभव था उसके लिए। लेकिन यीशु के आने के कारण उसने प्रभु के पास वो अपने जीवन को लेके आती है, प्रभु को, प्रभु के निकट अपने आप को लेके आती है, और फिर वहाँ यही दो चीज काम आता है। क्या चीज? यीशु के लहू, मेमने के लहू के कारण जो बलिदान हुआ है उसकी सामर्थ्य है, और खुद के जीवन में जो प्रभु ने गवाहियाँ दी हैं उस गवाही के कारण आप हर बुरी परिस्थिति के ऊपर जयवंत होने जा रहे हो यीशु मसीह के नाम में, आमीन। और इसलिए कभी याद रखना इस बात के लिए, हम अपनी गवाही को क्या सुरक्षित रखे हैं? हम अपनी गवाही को क्या हमने बचा के रखा है? हमने क्या गवाहियों के ऊपर धूल मिट्टी जमने दिया क्या? याद रखना, यहाँ पर वचन के कारण, गवाही का वचन, गवाही देने वाला व्यक्ति जब गवाही देता है तो उस गवाही को भूलता नहीं है। याद रखो, उस गवाही में आपके यीशु के लहू की पावर है, यीशु के लहू की सामर्थ है, यीशु का जो मेमने का लहू बहा है सलीब के ऊपर, उसका ताकत है। और जब वो आपके अंदर काम करता है तो उसका लहू का पावर आप में रहता है, और गवाही के साथ आपको खड़े होना है। और जब आप गवाही देने के लिए जाते हो, जब आप गवाही देते हो, तो निश्चय ही आपके लाइफ में बंद रास्ते खुलते हैं यीशु मसीह के नाम में।
वो कोई भी मार्ग हो आपके लिए खुलेगा। समृद्धि का मार्ग, शांति का मार्ग, आशीषों का मार्ग, छुटकारे का मार्ग, कोई भी आपकी जिंदगी में जो भी मार्ग बंद है वो गवाही देने के कारण आपकी जिंदगी में खुलने वाला है यीशु मसीह के नाम में। आमीन बोलें।
चर्च की सभी प्रार्थनाओं को और परमेश्वर के दास के द्वारा टीचिंग सुनने के लिए और अपडेट्स को जानने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को दबाएं ताकि जब भी लाइव प्रार्थना हो तो सबसे पहले आप देख सकें।